Hello everyone, uh, welcome to my channel. Today we are back with a new question. In the given circuit, 60 ohm resistor absorbs an average power of 240 watt. ये जो 60 ओम का रजिस्टर है ये 240 वोल्ट की पावर एब्जॉर्ब करता है। फाइंड वी, वी की वैल्यू बतानी है and complex power of each branch of the circuit. हर जो हर एक ब्रांच है Circuit की उसके अक्रॉस हमें Complex power बताना। What is the overall complex power of the circuit, total complex power जो होगी Circuit की वो भी बतानी है। तो हमारे पास देखो तीन ब्रांच होंगी, एक तो ये वाली, एक ये, एक 20 ओम, ठीक है। तीन ब्रांच है हमारे पास, तीनों में पहले हमें Complex power निकालनी है। टोटल निकालने के लिए क्या करेंगे, तीनों को ऐड कर देंगे। तो अब यहाँ पे देखो वी की वैल्यू निकालनी है हमें। यहाँ पे दे रखा हमें 240 वोल्ट दे रखा है 60 ओम के अक्रॉस, ठीक है। तो पावर क्या होता है, P equals to I square R, अगर Average power निकालना तो ठीक है। तो ये दे रखा 240, इसमें मैंने मान लिया करंट आई है, तो आई स्क्वायर आर की जगह कितना 60, 60 से ये 4 टाइम्स कैंसिल, आई कस टू कितना आ जाएगा रूट फोर यानी 2 एम्पियर। इस वाले इसमें ब्रांच में कितनी करंट फ्लो होगी, 2 एम्पियर की। नेक्स्ट हमें निकालनी है Complex power, तो complex power, complex power in 60 plus J twenty ohm impedance, ठीक है। तो इसमें कितनी आ जाएगी Complex power, मैं इसको नाम दे रहा हूँ P one, sorry S one, complex power को एस से रिप्रेजेंट करते हैं। तो वो क्या हो जाएगा कॉम्प्लेक्स, जब करंट दे रखी हो तो कैसे निकालते हैं, mod of I square into impedance, impedance कितना 60 प्लस जे ट्वेंटी। तो मोड ऑफ आई का स्क्वायर कितना देखा है, मोड ऑफ आई स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे आई की वैल्यू आई है 2, यानी 2 का स्क्वायर 60 प्लस जे ट्वेंटी, तो ये कितना आ जाएगा, 4 से इसकी मल्टीप्लाई करो 240 प्लस जे एट्टी वोल्ट एम्पियर, ठीक है। तो इसमें तो हमें Complex power आ गई, अभी हमें इसमें पता करना है, इसमें भी, और वी की वैल्यू पता करनी है। अब यहाँ पे देखो ये जो वोल्टेज होगा कितना आएगा, ये जो वोल्टेज होगा वो कितना आएगा, मैं इसको नाम दे दिया वी वन, तो वी वन कितना हो जाएगा, वी कस टू आई आर होता है, तो 60 plus J twenty, total current कितनी आई है 2, ठीक है, 2 एम्पियर। और वोल्ट यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये इम्पिडेंस कितना हो जाएगा 60 प्लस जे ट्वेंटी, ठीक है। इसके अंदर मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा 120 प्लस जे फोर्टी। इसको फेजर में चेंज करेंगे तो कितना आएगा 126.49 at an angle of 18.43 degree, इतने वोल्ट, ठीक है। तो वी वन आ चुका है, ये वी वन यहाँ पर होगा, ठीक है। इस नोड का वोल्टेज और इस वाले का सेम रहेगा।
अब यहाँ पे देखो ध्यान से, वी वन देखो ये पता चल गया हमें, ये पता चल गया वी वन. अब मैं क्या करता हूँ, के सी एल लगाता हूँ इस वाले नोड पे। तो क्या होगा, के सी एल लगाऊंगा तो यहाँ पे देखो v माइनस वी वन यानी v माइनस वी वन कितना है one twenty six point four nine at an angle of eighteen point four three upon twenty. जा कौन सी रही है वी वन अपॉन यानी one twenty six point four nine at an angle of eighteen point four three upon thirty minus J ten plus इसमें तो टू एम्पेयर करंट जा रही है, मैं उसको क्या लिख लूँगा two at an angle of zero, ठीक है। तो इसको यहाँ से सोल्व करना शुरू करो। तो इसको जब सोल्व करेंगे, ठीक है, ये मैं मान के चल रहा हूँ कि आपने सारी वीडियो देखी है और आपको ये कॉम्प्लेक्स करना सोल्व करना आता है, ठीक है। तो यहाँ से जब v को सोल्व करेंगे तो वो, वो आएगा, ठीक है, two forty point six six at an angle of twenty one point four four, ठीक है। तो v की वैल्यू आ गई हमारी यहाँ पे। तो मैं मान के चल रहा हूँ कि आपको ये कॉम्प्लेक्स ये वाला चेंज करना आता है, जैसे चेंज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आप क्या निकालना, v की वैल्यू आ गई हमारी, तो इसके अक्रॉस पहले पावर निकालेंगे, तो, तो, तो पहले वोल्टेज अक्रॉस ट्वेंटी ओम निकाल लो। वोल्टेज अक्रॉस ट्वेंटी ओम कितना होगा, मैं उसको वी ट्वेंटी कह दे रहा हूँ, तो वो कितना होगा v माइनस वी वन, तो v कितना आया two forty point six six twenty one point four four four, ठीक है। इसमें से माइनस करना मुझे किसको, वी वन को, वो आया था one twenty six point four nine at an angle of eighteen point four three. तो यहाँ से ये वी ट्वेंटी सोल्व होकर आएगा, जब इसको सोल्व करेंगे one hundred fourteen point four three twenty four point seven six इतने डिग्री वोल्ट, ठीक है। तो वी ट्वेंटी आ गया। अब मुझे इसके अक्रॉस Complex power निकालनी है, तो मैं इसको एस टू कहता हूँ, ठीक है। तो एस टू मैंने नाम दे दिया इसका। तो जब वोल्टेज दे रखा हो तो कैसे निकालते हैं, वी ट्वेंटी का स्क्वायर यानी मोड का स्क्वायर अपॉन उसके मोड का, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट आता है जेड का, जिसके अक्रॉस निकाले हैं। तो ट्वेंटी देखा है यहाँ पे, देखो ट्वेंटी दे रखा है, यहाँ पे इमेजिनरी पार्ट है ही नहीं, तो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट क्या रह जाएगा, ट्वेंटी रह जाएगा। तो इसका मोड कितना आएगा, बस एंगल को छोड़ छोड़ के बस मैग्नीट्यूड लेते हैं अपॉन ट्वेंटी। तो इसको जब सोल्व करेंगे तो आएगा सिक्स फिफ्टी सिक्स वोल्ट एम्पियर, ठीक है। दो हम दो जगह निकाल चुके हैं, अभी मिडिल वाली ब्रांच है, इसमें भी निकालनी है, ठीक है। तो इसमें हमें वोल्टेज पता है, अगेन मैं ऐसे ही निकाल दूंगा। तो एस थ्री जो होगा ऐसे ही वी ट्वेंटी का स्क्वायर, इसके सॉरी वी वी वन के मोड का स्क्वायर अपॉन इसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट। ये देखो ये जो इम्पिडेंस होगा कितना होगा, थर्टी माइनस जे टेन, इसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट अगर मैं लूंगा तो वो कितना हो जाएगा, थर्टी प्लस जे टेन, ठीक है। तो इसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट हमें पता चल गया, यानी वोल्टेज तो हमें पता है वी वन के मोड का स्क्वायर अपॉन ये कितना होगा, थर्टी प्लस जे टेन। तो वी वन का, का मोड कितना होगा, वी वन का मोड आएगा one twenty six point four nine, यहाँ पे लिखो one twenty six point four nine का स्क्वायर अपॉन, इसको जब चेंज करेंगे thirty plus J J ten को, ये कितना आएगा, इसको थर्टी प्लस जे टेन को चेंज करो, ये आएगा थर्टी का स्क्वायर प्लस हंड्रेड, इसका अंडर द रूट, ये आएगा thirty one point six two, और इसका एंगल आ जाएगा tan inverse one by three, ये हो जाएगा tan inverse ten by thirty, यानी tan inverse one by three होता है एटीन पॉइंट फोर थ्री। तो इसको जब सोल्व करेंगे तो ये फाइनली आएगा, इसको सोल्व करेंगे जब इसकी इसको डिवाइड करो, मल्टीप्लाई हुआ है one twenty six point four nine, ये आ गया, यानी four at an angle of minus eighteen point four three. इसको चेंज कर लो, उसमें एस थ्री कितना आ जाएगा, इसको जब चेंज करेंगे ये आ जाएगा four cos minus eighteen point four three plus J four sine minus eighteen point four three. तो एस थ्री जो आ गया हमारा कितना आ गया, इसको जब चेंज करेंगे तो आएगा ये, यहाँ पर ध्यान देखो ये वन ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर है तो ये थोड़ा मिस्टेक हो, हो गया, तो ये आएगा फाइव जीरो सिक्स, तो ये फाइव जीरो सिक्स कर लो। तो इसको जब सोल्व करेंगे तो ये आएगा four eighty minus J one sixty, इसका यूनिट क्या होगा, वोल्ट एम्पियर, ठीक है। S one S two S three आ चुकी है, तो टोटल Complex power कितनी आ जाएगी, टोटल Complex power जो होगी कितनी होगी, S one plus S two plus S three. तो S one plus S two plus S three कितना आ जाएगा, एस वन कितना आया हमारा यहाँ पे देखो two forty plus J eighty, two forty plus J eighty लिखो यहाँ पे, two forty plus J eighty. S two कितना आया, एस टू यहाँ देखो सिक्स फिफ्टी सिक्स, और एस थ्री कितना आया four eighty minus J one sixty, ठीक है। तो इसको जब सोल्व करेंगे तो ये आएगा टू फोर्टी को ऐड करो सिक्स फिफ्टी सिक्स को, और इसको ऐड करो, इन दोनों को ऐड किया और इसको ऐड किया, तीनों को ऐड करके आएगा तेरह सौ छिहत्तर।
माइनस जे एट्टी में से वन सिक्सटी गया तो माइनस जे एट्टी रहेगा, ठीक है। टोटल Complex power आ गई तेरह सौ छिहत्तर minus J one J eighty volt ampere. तो टोटल Complex power आ गई, हर एक ब्रांच में कैसे निकालते हैं ये आ गई, ठीक है। टोटल कॉम्प्लेक्स जो होती पावर जो होती है और डिफरेंट इम्पिडेंस के अक्रॉस जो जितनी पावर एब्जॉर्ब की जाती है उनका सम होती है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।